ममता के भतीजे अभिषेक बनर्जी की पत्नी विदेशी, आखिर सीबीआई के नोटिस से टीएमसी में इतनी खलबली क्यों? महाराष्ट्र में संजय राउत ने भाजपा के भ्रष्ट नेताओं के नाम आज तक भी नहीं बताए हैं। विगत दिनों जब प्रवर्तन निदेशालय ने महाराष्ट्र में सत्तारूढ़ शिवसेना के दबंग नेता संजय राउत की पत्नी को आर्थिक घोटाले के एक मामले में नोटिस जारी किया तो राउत ने कहा कि मैं भाजपा के भ्रष्ट नेताओं के नाम उजागर करूंगा। मुझे नोटिस दिलवाकर केंद्र सरकार ने गलत पंगा लिया है। हालांकि एक महीना गुजरने के बाद भी संजय राउत भाजपा के नेताओं के नाम उजागर नहीं कर पाए हैं। अलबत्ता उनकी पत्नी अब प्रवर्तन निदेशालय के अधिकारियों को जांच में चुपचाप सहयोग कर रही है। संजय राउत के भी अब पहले जैसे तेवर नहीं दिख रहे। वहीं नोटिस मिलने पर जो तेवर संजय राउत ने दिखाए थे, वैसे ही तेवर अब पश्चिम बंगाल में मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और उनके भतीजे अभिषेक बनर्जी दिखा रहे हैं। कोयले की कालाबाजारी के एक मामले में अभिषेक की पत्नी रुजीरा बनर्जी को सीबीआई ने नोटिस दिया है, जबकि रुजीरा की बहन से सीबीआई पूछताछ कर रही है। हम आपको बता दें कि कोयले की कालाबाजारी के मुख्य आरोपी विनय मिश्रा और अनूप लाला से ममता बनर्जी के परिवार के सदस्यों से कारोबारी रिश्ते बताए जा रहे हैं। कहा तो यह भी जा रहा है कि अभिषेक और विनय मिश्रा ने तो एक साथ विदेश यात्राएं भी की है। ममता बनर्जी के परिवार के पास जमा करोड़ों की संपत्तियों में कोयला तस्करों की भूमिका बताई जा रही है। सीबीआई के पास पुख्ता सबूत होने की बात भी कही जा रही है। तभी तो ममता बनर्जी जैसी फायर ब्रांड मुख्यमंत्री के परिवार के सदस्य को नोटिस दिया गया है। ममता अब इसे मई में होने वाले विधानसभा चुनाव से जोड़कर देख रही है। ममता का आरोप है कि केंद्र में सत्तारूढ़ भाजपा के नेताओं के इशारे पर सीबीआई कार्यवाही कर रही है। ममता का यह आरोप सही भी हो सकता है, लेकिन सवाल यह भी है कि कोयले की तस्करी करने वालों से अभिषेक बनर्जी संबंध बनाए, यह तो भाजपा के नेताओं ने नहीं कहा था। तस्करों से संबंध तो अभिषेक ने स्वयं की मर्जी से बनाए हैं। अब जब उन्हीं संबंधों के कारण सीबीआई नोटिस दे रही है तो राजनीतिक द्वेषा का मुद्दा उठाया जा रहा है। सीबीआई ने रुजीरा बनर्जी के साथ-साथ उनकी बहन को भी नोटिस जारी किया है और पूछताछ भी की जा रही है। मतलब साफ है, अभिषेक बनर्जी के राजनीतिक रुतबे का फायदा साली साहिबा ने भी उठाया है। दोनों बहनों से पूछताछ करने के बाद सीबीआई अभिषेक बनर्जी से भी पूछताछ करेगी।
ऐसे में ममता की मुसीबतें और भी बढ़ेंगी। अब यह भी सामने आ रहा है कि अभिषेक की पत्नी रुजीरा के पास थाईलैंड की नागरिकता है, यानी कि अभिषेक की पत्नी विदेशी है। एक विदेशी महिला की उपस्थिति भी ममता के लिए सिरदर्द बन सकती है। सब जानते हैं कि पश्चिम बंगाल में अभिषेक बनर्जी ही असली मुख्यमंत्री हैं। अभिषेक के फैसलों से नाराज होकर ही टीएमसी के मंत्री, सांसद, विधायक लगातार भाजपा में शामिल हो रहे हैं। पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव को लेकर माहौल पहले ही तनावपूर्ण है। निष्पक्ष चुनाव के लिए केंद्रीय सुरक्षा बलों की तैयारी की जा रही है। अब देखना यह होगा कि चुनाव खत्म होने तक ममता की मुसीबतें कितनी कम होती हैं, या फिर यह भी कह सकते हैं कि मुसीबतों से ममता खुद को कितना बचा पाती है।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।